प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है एक बेहतरीन चैप्टर में, MENSURATION क्षेत्रमिति। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है एडवांस मैथ का। बहुत सारे स्टूडेंट का डिमांड था कि सर MENSURATION पढ़ाइए, और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि हमने MENSURATION बिल्कुल बेसिक से शुरू किया है, इसलिए हमने लिखा है कमजोर छात्र स्पेशल। अगर आज तक आपने अगर कभी MENSURATION पढ़ा होगा फिर भी आपको समस्या है कि आप सीख नहीं पा रहे, तो आज उस डर को, उस MENSURATION के डर को हम निकाल देंगे और आज बिल्कुल जीरो से बिल्कुल बेसिक टू एडवांस लेवल तक MENSURATION पढ़ाएंगे, बिल्कुल बारीकी से कि MENSURATION होता क्या है, कितने पार्ट में डिवाइड किया जाता है, कौन सा टॉपिक किस पार्ट में पढ़ना है, सबका फॉर्मूला क्या है, और अगर उससे रिलेटेड हल्के प्रश्न आए तो कैसे सॉल्व करेंगे और हार्ड क्वेश्चन आए तो ट्रिकली कैसे सॉल्व करेंगे। तो MENSURATION एक बात तो क्लियर है कि जो बच्चा मुझसे एक बार MENSURATION पढ़ लेगा उसको जीवन में कभी भी MENSURATION में एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, अगर वो अच्छे ढंग से पढ़े तब। तो आज से हम शुरुआत करने वाले हैं। जैसा कि आप लिख देख रहे हैं कि हमने लिख दिया क्षेत्रमिति सीखे, बनाए नहीं, पहले सीखे, ठीक है, क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक है ना जिससे, जिसके ऊपर बहुत सारे स्टूडेंट की समस्या रहती है और काफी सारे स्टूडेंट कह भी रहे थे कि सर MENSURATION पढ़ाइए। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं MENSURATION की, क्षेत्रमिति की। उम्मीद है कि इसको पढ़ने के बाद मैं अगर पूरा MENSURATION जब पढ़ा दूं तो आप किसी भी एग्जाम को क्रैक कर सके, कोई भी, अ, क्वेश्चन अगर एग्जाम में आए तो वो नहीं छूटेगा। तैयार हैं? बिल्कुल वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चलिए शुरू करते हैं MENSURATION. तो अगर बात करें MENSURATION की, तो MENSURATION को, क्षेत्रमिति को दो भाग में बांटा गया। एक होता है टू डी MENSURATION, एक होता है थ्री डी MENSURATION. बहुत सारे स्टूडेंट को तो ये भी नहीं पता कि अच्छा MENSURATION को दो पार्ट में बांटा। किसी को ये भी नहीं पता कि टू डी MENSURATION कि, किसको कहते हैं और थ्री डी MENSURATION. मतलब MENSURATION, ये किसी स्टूडेंट को तो ये भी नहीं पता होता है कि किस टॉपिक को कौन से MENSURATION में डाला जाता है, मतलब टू डी में या थ्री डी में। तो अगर बात करें कि सर टू डी MENSURATION क्या होता है, three D mensuration, two D mensuration की बात करें, टू डी क्षेत्रमिति की बात करें, तो टू डी यानी टू डायमेंशन, जिसकी दो बीमाएं हो, यानी सीधे सीधे कहिए कि जिसमें सर सिर्फ लंबाई और चौड़ाई हो, जिसमें सिर्फ लंबाई और चौड़ाई हो वो टू डी MENSURATION के अंतर्गत आएगा, और जिसमें लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई भी हो वो थ्री डी MENSURATION के अंतर्गत आएगा। अब अगर कहे कि सर कुछ एग्जाम्पल देकर बताइए कि टू डी MENSURATION को कैसे एक्सप्लेन करेंगे, थ्री डी को कैसे एक्सप्लेन करेंगे। बात तो क्लियर हुआ कि MENSURATION को दो भाग में बांटा गया, एक टू डी और एक थ्री डी। बात अगर करें टू डी की, जैसे मान लीजिए कि आपके पास एक ऐसा पेज है जिसमें आपने गणित के 40-50 फॉर्मूला को लिख रखा है, एक बड़ा सा पेपर है इतना सा, और अब आपके मन में विचार चल रहा है कि उस पेपर को हमारे बेड के सामने वाली दीवार पे हम लगा दें, या फिर जहां पे हम पढ़ते हैं उसके सामने वाली दीवार पे लगा दें। तो आपने उसके पीछे गम लगाया, गम लगा के उसको दीवार पे अच्छे से चिपका दिया। चिपकाने के बाद आपने देखा कि उस पेपर की एक लंबाई है, बात क्लियर, उस पेपर की एक चौड़ाई भी है, और वो पेपर स्थान भी छेक रहा है। तो जिसकी लंबाई हो, चौड़ाई हो और स्थान भी छेके, वो टू डी MENSURATION के अंतर्गत आएगा। ये बात एकदम क्लियर है, यहां तक समझ में आ रहा है। टू डी क्षेत्रमिति के अंतर्गत आएगा, यानी सीधे सीधे कहिए सर जिसमें लंबाई और चौड़ाई हो और वो स्थान घेरे, वो टू डी MENSURATION कहलाएगा। अब मन में विचार कि सर थ्री डी किसको कहेंगे? कहेंगे जिसमें लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों हो। देखो यहाँ, जिसमें लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों हो। एग्जाम्पल की बात करें, मान लीजिए कि आपने अपने कमरे में, ठीक है, एक फ्रिज रख रखा है, रेफ्रिजरेटर, या फिर आपने एक फ्रिज रख रखा है सिंपल सा। तो अगर उस फ्रिज को रखोगे कहीं पे तो उसकी एक लंबाई भी होगी, उसकी एक चौड़ाई और उसकी एक ऊंचाई भी होगी, और वो स्थान भी घेरे, तो उसको, उस फ्रिज को हम थ्री डी MENSURATION के अंतर्गत रखेंगे, क्योंकि वो उसकी एक ऊंचाई भी है ना, जिसमें अगर एक लाइन में कहे तो कहेंगे जिसकी लंबाई चौड़ाई हो टू डी में जाएगा, जिसकी लंबाई चौड़ाई के साथ साथ एल बी एच हो, अगर एल बी हो तो टू डी और एल बी एच हो तो थ्री डी। कुछ और एग्जाम्पल, मान लीजिए कि आपने अपने कमरे में एक टेबल लगा रखा है, ठीक है, जिस पर आप बैठ के पढ़ते हो, तो किस MENSURATION के अंतर्गत आएगा? थ्री डी MENSURATION का। मान लीजिए आपने किसी दूसरे दीवार पर इंडिया का मैप चिपका रखा है, ठीक है, आपको ज्योग्राफी पढ़ने में दिक्कत होता है तो आपने इंडिया का मैप, तो वो स्थान भी छेक रहा है, लंबाई चौड़ाई भी है, तो वो टू डी के अंतर्गत। मतलब जिसकी एक ऊंचाई हो, जिसका एक हाइट हो, वो थ्री डी MENSURATION के अंतर्गत। तो टू डी के अंतर्गत हमें क्या क्या पढ़ना है? एक पढ़ना है, यहाँ ध्यान से देखिएगा एकदम काम आएगा। एक पढ़ना है रेक्टेंगल, जिसको हम लोग कहते हैं आयत। एक पढ़ना है हमें स्क्वायर, ठीक है, क्या पढ़ना है सर जी? एक पढ़ना है हमें स्क्वायर, वर्ग, जिसकी चारों भुजाएं आपस में बराबर हो। फिर हमें ट्रायंगल पढ़ना है, ये भी टू डी MENSURATION के अंतर्गत आएगा। एक चतुर्भुज है, ठीक है, और एक आपका होता है सर्किल, ठीक है, जिसको हम लोग कहते हैं वृत्त। तो ये चार पांच जो है वो टू डी MENSURATION के अंतर्गत आएगा, ठीक है। टू डी यानी टू डायमेंशनल, थ्री डी यानी थ्री डायमेंशनल, जिसकी दो बीमाएं हो वो टू डी के अंतर्गत, जिसकी तीन बीमाएं, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई भी हो वो थ्री डायमेंशनल। तो अब सवाल है कि सर थ्री डी में कौन कौन आएगा? तो एक आएगा क्यूब, जिसको हम लोग हिंदी में घन कहते हैं। एक आएगा क्यूबाइड, जिसको हम लोग घनाभ कहते हैं। बेलन, जिसको हम लोग सिलेंडर कहते हैं, सिलेंडर जैसा कि आप देख पा रहे हैं। गोला स्फेयर, गोला, और फिर शंकु, गोला के अंतर्गत अर्ध गोला, वृत्त के अंतर्गत अर्धवृत्त, वो तो वो सब चीज तो खैर कॉमन सी बात है। ये शंकु जिसको हम लोग कोण कहते हैं, ठीक है। तो ये चार पांच इधर और भी आ जाएगा, एक दो टॉपिक जैसे छिन्नक हो गया, खैर वो सब तो हम पढ़ाएंगे। लगभग मानकर चलिए बारह से चौदह टॉपिक, और हर एक टॉपिक को बारीकी से क्लियरिटी के साथ आपको हम समझाएंगे ताकि आगे चल के किसी भी तरह का कोई दिक्कत नहीं हो, टू डी MENSURATION चाहे थ्री डी में। तो आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए या एक कॉपी में नोट कर लीजिए कि सर कौन सा टू डी है कौन सा थ्री डी, क्योंकि जब पता ही नहीं रहेगा कि कौन सा टू डी कौन सा थ्री डी तो क्वेश्चन कहाँ से बनेगा। कोई क्वेश्चन हम रख दे, हमको यही नहीं पता कि हम टू डी MENSURATION का क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं या थ्री डी MENSURATION का। यहां तक सबको क्लियर है कि हाँ जी सर बिल्कुल क्लियर है, आगे बढ़े। अब अगर इसकी बात करें तो देखिए जब भी आप MENSURATION बनाएंगे, point to be noted my dear student, जब भी आप MENSURATION बनाएंगे चाहे वो टू डी हो या थ्री डी हो, तीन चीजों से आपका सामना होगा। एक होगा क्षेत्रफल, जिसको हम लोग इंग्लिश में कहते हैं एरिया। सही बात या गलत बात कहेंगे जी सर बिल्कुल सही बात। एक होता है परिमाप और परिधि, जिसको हम लोग पेरीमीटर, ठीक है, और एक को परिधि को सरकमफेरेंस कहते हैं, और एक होता है आयतन, जिसको हम लोग वॉल्यूम कहते हैं। तो तीनों की बात अगर करें, तीनों की बात करें कि सर क्षेत्रफल क्या होता है, परिमाप या परिधि क्या होता है और आयतन क्या होता है। देखिए क्षेत्रफल का मतलब हो गया घेरा गया स्थान, क्षेत्रफल का मतलब हो गया घेरा गया स्थान। और क्षेत्रफल में दो चीजें होती है, एक होती है लंबाई और गुने चौड़ाई। बात समझ में आई? कहिएगा जी सर बिल्कुल आया। क्षेत्रफल का मतलब हो गया घेरा हुआ स्थान, और घेरा हुआ स्थान यानी लंबाई और चौड़ाई चाहिए। तो किसी भी चीज, जैसे मान लीजिए, ठीक है ना, कि ये एक, मान लीजिए कि ये एक प्लॉट है, ठीक है, और आपने इस प्लॉट को बिल्कुल क्या कर दिया, जोत डाला एकदम बढ़िया से, तो समझिएगा कि जोतने का मतलब है, जोतना मतलब ग्रामीण क्षेत्र में ऐसा होता है ना, कृषि वाले लोग बिल्कुल समझदार होंगे। तो आपने, या फिर मान लो कि अभी आजकल डिजिटल इंडिया चल रहा है, मान लीजिए कि ये एक प्लॉट है, मान लीजिए कि ये एक पेज है और एक बच्चा जो है वो इसको बिल्कुल कलर कर देता है अच्छे ढंग से, तो समझिएगा कि ये इसका, इसका क्या कर दिया है, क्षेत्रफल निकाला, ठीक है। तो सीधे सीधे एक लाइन में अगर कहे कि सर क्षेत्रफल का मतलब होता है लंबाई गुने चौड़ाई और एल इंटू बी, और इस सीधे सीधे कहिए कि सर घेरा गया स्थान जो होता है वो क्षेत्रफल होता है। यहां तक देखिए, कुछ लोग परिमाप और परिधि को एक्सप्लेन करेंगे मेरे सामने कि क्या होता है पेरीमीटर और क्या होता है सरकमफेरेंस। तो हम एक बात आपको क्लियर बताना चाहते हैं। कुछ लोग तो पहले ये भी कहते थे कि RAHUL SIR three, एडवांस मैथ नहीं पढ़ाते। हम कहेंगे भाई एक बार पढ़ के तो देखिए, अरिथमेटिक से भी ज़्यादा लेवल आपको एडवांस का देंगे, लेकिन हम बिल्कुल बारीकी से पढ़ाते हैं, ठीक है ना। हमें उड़ना पसंद नहीं है, हमें उड़ाना पसंद है, लोगों को आसमान तक पहुंचाना है, ठीक है। अब लंबी ऊंचाइयों तक, अब वहां तक जाकर करोगे क्या? तो सीधे सीधे बात समझिए कि कोई मुझे एक्सप्लेन करेगा कि सर परिमाप और परिधि में क्या अंतर है। भाई साहब, my dear student, परिमाप और परिधि में कोई अंतर नहीं है। अगर परिमाप और परिधि की बात करें तो समझिएगा ये एक बॉर्डर को डिनोट कर रहा है। जैसे मान लीजिए कि आप यहाँ से यहाँ चले, यहाँ से यहाँ चले, यहाँ से यहाँ चले, फिर यहाँ आ गए, तो आपने क्या दूरी तय की, आपने इस क्षेत्र का परिमाप निकाला। या फिर सीधे सीधे कह दीजिए कि सर परिमाप का मतलब होता है भुजाओं का योग, चाहे वो कोई भी फिगर क्यों ना हो। या फिर मान लीजिए कि कोई प्लॉट है और आपने उस प्लॉट के चारों ओर, ठीक है ना, एक छोटा सा घेरा बना दिया अपना प्लॉट। जैसे मान लीजिए कि आपने एक जमीन खरीदा, एक प्लॉट खरीदा और प्लॉट के चारों ओर आपने एक पतला सा ऐसे रद्दा ईंट का लगाकर ऐसे घेर दिया, समझिएगा आपने उसका परिमाप निकाला। यानी सीधे सीधे कहिए कि सर परिमाप का मतलब होता है चारों भुजाओं का योग, या फिर सीधे सीधे कहिए कि बॉर्डर का योग, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए कि ये एक वर्ग है, तो वर्ग की एक दो तीन चार भुजाएं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, तो चार भुजाएं हैं और वर्ग की सभी भुजाएं आपस में क्या होती है, बराबर होती है। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि सबको लिखा गया है दस दस, यस या नो। तो याद रखिएगा कि वर्ग का परिमाप बराबर चारों भुजाओं का। सीधे सीधे कहिए ना कि सर सभी भुजाओं का योग्य जो होता है वो परिमाप कहलाता है, तो वर्ग का परिमाप। अच्छा एक चीज याद रखिए, परिमाप और परिधि दोनों दोनों एक ही चीज है। वो अलग बात है कि आयतन और वर्ग में परिमाप बोला जाता है। कभी कभी आपने कभी क्या कभी आपने ऐसा भी सुना है कि आयत की परिधि ज्ञात करें? नहीं, वृत्त की परिधि ज्ञात किया जा सकता है, अर्धवृत्त की परिधि ज्ञात किया जा सकता है, लेकिन परिमाप परिमाप जो होता है वो जैसे आयत का परिमाप, वर्ग का परिमाप, तो जब परिमाप और परिधि दोनों एक ही चीज है, बस आयत और वर्ग में परिमाप बोला जाता है और वृत्त और अर्धवृत्त में परिधि बोला जाता है। यहां तक समझ में आया? बिल्कुल कहिएगा हाँ जी सर, बिल्कुल समझ में आया। तो जिसमें लंबाई और चौड़ाई हो और घेरा गया स्थान की बात करें तो उसको कहते हैं क्षेत्रफल, सीधे सीधे। और जो बॉर्डर हो, ठीक है ना, भुजाओं का योग्य जो होता है वो परिमाप या परिधि कहिए, पैरीमीटर या सरकमफेरेंस कह सकते हैं। अगर बात करें आयतन की, वॉल्यूम की, ठीक है, तो जिसमें लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई हो, जिसमें लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई हो वो और उसकी एक कैपेसिटी हो, उसको हम क्या कहेंगे, आयतन कहेंगे।
बात यहां तक समझ में आया? कहेंगे जी सर बिल्कुल समझ। जिसकी अपनी एक खुद की लंबाई चौड़ाई ऊंचाई, जैसे अगर मान लीजिए, ठीक है ना, कि अगर मान लीजिए कि कोई फ्रिज रूम में रखा हो तो वो उसका जो जब भी निकलेगा तो आयतन निकलेगा। अगर आप किसी पेज को दीवार में चिपकाते हैं तो वो क्षेत्रफल निकलेगा, क्योंकि वो कितना लंबाई चौड़ाई है, ऊंचाई तो उसकी खुद की है नहीं। तो यहां तक कहिए सर बिल्कुल समझ में आ गया। तो क्षेत्रफल क्या होता है, परिमाप क्या होता है। परिमाप का मतलब हुआ भुजाओं का योग, चाहे वो चार भुजा हो, तीन भुजा हो, ट्रायंगल त्रिभुज में भी वही तीनों भुजाओं का योग जो होता है वो त्रिभुज का परिमाप कहलाता है। तो बात एकदम बिल्कुल है। तो जब भी आप, जब भी आप पढ़ने बैठिएगा MENSURATION, तो तीन चीजें आपके सामने आती रहेगी। एक होगा क्षेत्रफल, एक होगा परिमाप या परिधि, और एक, एक होगा आयतन। अगर बात करें, समझिए, ठीक है, अगर हम बात करें इसके यूनिट की, इसके इकाइयों की अगर बात करें, ठीक है, तो यहाँ पर चीजों को समझिए, आप मेरे साथ बिल्कुल बने रहिए, एक बेहतर कॉन्सेप्ट देंगे। अगर बात करें यूनिट, ठीक है, यूनिट की बात करें, देखिए समझिए इस चीज को, या फिर ऐसे ही नॉर्मली समझिए कि जैसे हमने कहा कि क्षेत्रफल, ठीक है, या फिर यहीं पे मैं समझा देता हूं, इसकी जरूरत ही नहीं पड़ेगी। जैसे मान लीजिए कि आपने लिखा है यहाँ पर क्या, आपने लिखा है कि सर जी क्षेत्रफल, और अगर इसके यूनिट की बात करें, सबके यूनिट की एक एक कर करके बात करें क्षेत्रफल, तो अब आप कहते हैं कि सर क्षेत्रफल का होता है भुजा का स्क्वायर। तो अब एक मन में विचार रही है कि भुजा का स्क्वायर ही क्यों होता है, भुजा क्यों नहीं होता है, भुजा का क्यों नहीं, क्यों क्यों नहीं होता है। तो यहां पर समझिए कि मान लीजिए कि आ, सिंपल सी बात है कि क्षेत्रफल को कहते हैं घेरा गया स्थान, यानी एल इंटू बी। मान लीजिए कि किसी भी वर्ग की या किसी भी क्षेत्र का लंबाई जो है वो पांच मीटर है और चौड़ाई छह मीटर है, तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा? हमने अभी भी कहा कि क्षेत्रफल मतलब हुआ लंबाई गुने चौड़ाई। बात एकदम समझ में आई? तो क्षेत्रफल का मतलब हुआ लंबाई गुने चौड़ाई, और क्षेत्रफल पांच है, सॉरी लंबाई पांच है और चौड़ाई छह है, तो छह पच्चे तीस, एम गुने एम क्या होगा, मीटर स्क्वायर। यानी हम कहेंगे कि सर क्षेत्रफल का यूनिट जो होगा वो मीटर स्क्वायर हो, मतलब स्क्वायर। क्षेत्रफल के अंत में जैसे अगर आप किसी का आंसर निकालते हैं, क्षेत्रफल निकलता है, तो स्क्वायर क्यों लगाते हैं? इसलिए लगाते हैं क्योंकि लंबाई और चौड़ाई आपस में गुना होगा, तो एम गुने यम मीट, मीटर गुने मीटर मीटर स्क्वायर, किलोमीटर अगर रहता तो किलोमीटर गुने किलोमीटर किलोमीटर स्क्वायर। तो यानी सिंपल सी बात है कि क्षेत्रफल का अर्थ होता है भुजा का स्क्वायर, ठीक है, या फिर भुजाओं का गुणनफल कहेंगे, या फिर सीधे सीधे कहिए सर लास्ट में यम लगाएंगे। आयतन में हम मीटर क्यों या किलोमीटर क्यों क्यों लगाते हैं? जैसे मान लीजिए कि एक किसी चीज का आयतन ज्ञात करना हो, लंबाई पांच मीटर, चौड़ाई दो मीटर और ऊंचाई तीन मीटर है, तो हम क्या करते हैं, पांच दूनी दस तीन तीस, अब मीटर गुने मीटर गुने मीटर क्या करते हैं, मीटर क्यूब। तो आयतन की इकाई जो होती है वो मीटर क्यूब होती है, क्षेत्रफल का मीटर स्क्वायर होता है, ठीक है। और अगर जैसे मान लीजिए कि बात करें पेरीमीटर की बात करें, परिमाप की बात करें, तो परिमाप का मतलब होता है चारों भुजाओं का योग। मान लीजिए अगर इसी की बात करें, इसके चारों भुजाओं को जोड़िए, सबको मान लीजिए दस मीटर दस मीटर दस मीटर, क्योंकि वर्ग की सभी भुजाएं आपस में बराबर है, तो सबको जोड़िएगा तो दस चक क्या हो जाएगा, चालीस। क्या मीटर की मीटर स्क्वायर की मीटर क्यों कहेंगे सर मीटर, क्योंकि गुना तो कर ही नहीं रहे, जोड़ रहे दस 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 दस, चार बार जोड़े चालीस मीटर था। इसीलिए लंबाई पेरीमीटर परिमाप जब भी निकलेगा तो वो लंबाई यानी मीटर कह सकते हैं, लीटर कह सकते हैं, जो भी है ग्राम कह सकते हैं, मतलब क्षेत्रफल में स्क्वायर, आयतन में क्यू, लेकिन उधर नॉर्मली यम, ठीक है, यम या एल मीटर लीटर जो भी है वो कॉन्सेप्ट के हिसाब से देखेंगे। यहां तक सबको समझ में आ रहा है? देखिए बेसिक जिस स्टूडेंट को समझ में नहीं आएगा वो आगे चल के बहुत परेशानी होगी उसको। तो हम यहाँ से आगे बढ़े, कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल बढ़ो, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ से अगर बात करें एक एक कर कर की, ठीक है, पहले अगर बात कर ले हम यहीं से, ठीक है, अगर हम बात करें दो तीन जिससे रिलेटेड आज हम क्वेश्चन रखेंगे, वो एक पहला आएगा आयत, रेक्टेंगल, ठीक है। तो आयत की अगर बात करें, ठीक है, तो आयत का क्षेत्रफल बात करें, ठीक है, आयत का क्षेत्रफल, तो ऑब्वियसली सिंपल सी बात है कि सर अगर हमें आयत चाहिए और आयत का क्षेत्रफल निकालना हो तो, ठीक है ना, अगर हमें आयत का क्षेत्रफल निकालना हो, मान लीजिए ये हमारा आयत है, ठीक है, और ये लंबा, ये एल है लंबाई, लंबाई और ये एच है, ठीक है, लंबाई गुना चौड़ाई, तो इसको एल मान लीजिए, इसको बी मान, ठीक है, या फिर एकदम हिंदी में लिख दो भाई कि ये है लंबाई और ये है चौड़ाई। तो अगर बात करें आयत की तो सिंपल सी बात है कि आयत का क्षेत्रफल बराबर होगा लंबाई गुने चौड़ाई। अच्छा, आयत की बात करें तो आपको पता है कि आयत की आमने सामने की भुजा, जैसे ये लंबाई तो ये भी लंबाई, और ये चौड़ाई तो ये भी चौड़ाई ही होगा। और आपको पता है कि आयत की आमने सामने की भुजाएं आपस में बराबर है और दोनों विकर्ण भी, जी दोनों विकर्ण भी आपस में बराबर है। ये बात समझ में आई? कहेंगे जी सर बिल्कुल आया। फिलहाल विकर्ण बनाने की कोई जरूरत नहीं है। तो आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुने चौड़ाई। अगर बात करें आयत की परिमाप की बात करें तो परिमाप होगा टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई। अब मन में विचार आ रहा होगा सर ये फॉर्मूला कैसे बनता है, थोड़ा सिखा देते तो बढ़िया। जी आय परिमाप का मतलब क्या होता है? सभी भुजाओं का योग। तो भुजाएं हैं लंबाई प्लस लंबाई प्लस चौड़ाई अब प्लस चौड़ाई, तो सभी भुजाओं का योग यानी दो ठो लंबाई दो ठो चौड़ाई, तो टू इंटू टू लंबाई, ठीक है, दो, दो ठो लंबा प्लस दो ठो चौड़ा, तो दो कॉमन लेंगे तो टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, तो ये हमारा फॉर्मूला बन गया कि आयत का परिमाप बराबर टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई। यहाँ तक समझ में आया। अगर बात करें आयत के विकर्ण की, देखो ध्यान से हमारी बात, अगर हम बात करें आयत के विकर्ण की तो आयत का विकर्ण कहाँ से बनता है? कहेंगे सर आयत का विकर्ण ये हो गया, या फिर ऐसे खींचेंगे तो ये, तो ये मान लीजिए, ठीक है ना, तो आयत के विकर्ण की बात करें तो विकर्ण यही होता है ना हमारा, ठीक है। तो विकर्ण की बात करें तो ये नहीं लग रहा है कि एक ट्रायंगल बन रहा है और ये कर्ण है, ये लंब है और ये आधार है, तो आयत का विकर्ण बराबर जो होगा अंडर रूट लंब का स्क्वायर, ठीक है, या फिर लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर। बात समझ में आई? कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर, तो लंब किसी एक को मान लीजिए, आधार किसी एक को मान लीजिए, तो ये इस तरह से हम आयत का विकर्ण ज्ञात कर सकते हैं, अंडर रूट लंबाई स्क्वायर पर प्लस चौड़ाई स्क्वायर। यहाँ तक सब लोग देख लीजिए, कह दीजिए कि सर बिल्कुल सीख चुके हैं। अगर यहाँ तक समझ में आ रहा है तब आगे चल के जितने भी क्वेश्चन हम आपके स्क्रीन के ऊपर रखेंगे वो बिल्कुल आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा। एक बार कहिए कि जी सर बिल्कुल समझ में आ रहा है, सबको आ रहा है समझ में? हाँ, तो आयत का विकर्ण इस तरह से हो गया। अब बात करें आयत हो गया, अब अगर हम बात करें वर्ग, इसको हम इंग्लिश में कहते हैं स्क्वायर, ठीक है। तो स्क्वायर की बात करें तो हमें पता है कि वर्ग की सभी भुजाएं आपस में बराबर है। मान लीजिए ये भुजा ए है तो ये भी ए, ये भी ए, ये भी ए, ठीक है। तो सिंपल सी बात है कि अगर इसके फॉर्मूले की बात करें तो पहला फॉर्मूला की वर्ग की परिमाप बराबर, ठीक है, वर्ग का परिमाप बराबर संबंध, देखिए चारों भुजाएं आपस में बराबर है तो वर्ग का परिमाप बराबर चार गुने भुजा। बात समझ में आया? क्योंकि चारों भुजाएं आपस में बराबर है तो ठीक है, समझ में आया। अगर बात करें वर्ग के क्षेत्रफल की तो वर्ग का क्षेत्रफल बराबर होता है भुजाओं का गुणनफल, या या सीधे सीधे कहीं लंबाई गुने चौड़ाई, तो लंबाई भी ए है चौड़ाई भी ए है, तो हम इसको कर सकते हैं ए स्क्वायर या फिर कह सकते हैं भुजा का स्क्वायर। यहाँ तक क्लियर है? बिल्कुल कहिएगा सर बिल्कुल समझ में आ रहा है, ठीक है। और अगर मान लीजिए कि आपको वर्ग का विकर्ण दिया हुआ, एक फॉर्मूला बहुत ही इंटरेस्टिंग है, अगर वर्ग का विकर्ण दिया हुआ रहे तब, रहे तब, नहीं रहेगा तब नहीं, तो ठीक है। तो एक और फॉर्मूला बनता है कि वर्ग का क्षेत्रफल बराबर, कब ये बनेगा फॉर्मूला, जब विकर्ण दिया रहे तब, तो वर्ग का क्षेत्रफल बराबर विकर्ण का स्क्वायर बटे टू। बात एकदम क्लियर समझ में आया, ठीक है। और एक फॉर्मूला इसमें आता है कि वर्ग का विकर्ण बराबर, वर्ग का विकर्ण बराबर रूट टू इंटू भुजा, या फिर रूट टू ए भी कह सकते हैं। ये चार फॉर्मूला आपके लिए कंपलसरी है। कहिए सर बिल्कुल सीख रहे हैं, आप आगे बढ़िए, हम आपके साथ हैं। कहिए सब लोग कि वर्ग का क्षेत्रफल बराबर, देखिए एक तो वर्ग का क्षेत्रफल बराबर भुजा का स्क्वायर, वर्ग का परिमाप बराबर चार गुने भुजा। एक अगर वर्ग का विकर्ण डायरेक्ट पूछे तो रूट दो गुने भुजा, लेकिन ये देखिए चार फॉर्मूला, एक दो तीन और चार, ठीक है, ये चार फॉर्मूला। लेकिन अगर बात करें कि अगर सर वर्ग का विकर्ण पूछे तो रूट दो रूट दो गुने भुजा, लेकिन अगर विकर्ण दिया रहे और क्षेत्रफल पूछे तो कहेंगे विकर्ण का स्क्वायर बटे टू। कहिए सर बिल्कुल यहाँ तक समझ में आ गया और बिल्कुल आगे बढ़े हम लोग। कह दीजिए सर बिल्कुल आगे बढ़े। चलिए तो आयत हो गया, वर्ग हो गया। अब अगर बात करें वृत्त की, बस क्योंकि यही तीन टॉपिक के ऊपर आज का सेशन है, ठीक है। इसको हम कहेंगे सर्कल, ठीक है। सर्कल की बात करें, वृत्त की बात करें, देखिए यहाँ पर आपको, यहाँ पर आपको बात हुआ था सर्कल, वृत्त की बात करें, ये टू डी ज्योमेट्री में आता है। तो वृत्त, वृत्त की परिधि या फिर वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल बराबर फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर। अगर वृत्त की परिधि की बात करें, या फिर मैं पूरा लिख दूं पाई आर स्क्वायर, अगर वृत्त की परिधि की बात करें तो वृत्त की परिधि जो होता है वो टू पाई आर है। यहां तक समझ में आया? तो वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, वृत्त की परिधि टू पाई आर. अब देखिए इसके बाद एक क्वेश्चन आता है कि अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, ठीक है, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल। तो सिंपल सी बात है कि वृत्त के क्षेत्रफल का आधा होगा अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, यानी पाई आर स्क्वायर बटे टू। बात समझ में आया? अर्धवृत्त का क्षेत्रफल होगा, देखो भाई पूरा वृत्त, अगर पूरे सर्किल की बात करें तो इस पूरे सर्किल का क्षेत्रफल अगर पाई आर स्क्वायर है तो आधे सर्किल का क्षेत्रफल अर्धवृत्त का क्षेत्रफल half pi r, pi r square बट्टे टू कहिए। लेकिन यहां पर देखिए अगर एक प्रश्न आ जाए अर्धवृत्त की परिधि, ऐसे लिख दूं मैं, अर्धवृत्त की परिधि, जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि वृत्त की परिधि टू पाई आर है तो अर्धवृत्त की परिधि two pi r by two, लेकिन ये गलत हो जाता है। वृत्त की परिधि टू पाई आर है तो अर्धवृत्त की परिधि two pi r by two, लेकिन ये गलत हो जाता है। गलत क्यों होता है, जैसे समझिए, क्योंकि परिधि की बात हो रही, क्षेत्रफल की बात नहीं। जैसे देखो ये, जैसे देखो मैं समझाऊं कि ये जो है ये आपका वृत्त है, ठीक है, ये पूरा सर्कल है, ये यहाँ पर लेकर आओ, ये पूरा सर्कल है, ये पूरा वृत्त है। अगर इसका क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर है तो अर्धवृत्त की बात करें तो अर्धवृत्त कैसा बनेगा, ये ऐसा बनेगा अर्धवृत्त, तो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर बटे टू। आपको इसका क्षेत्रफल निकालना है, लेकिन बात करिए कि वृत्त की परिधि अगर टू पाई आर है, अगर एक वृत्त को बनाया जाए और इसकी परिधि टू पाई आर है, तो अर्धवृत्त की परिधि two pi r by two क्यों नहीं होता, ये हम समझाते हैं। ये वृत्त है और इसकी परिधि कितना है हमें प्राप्त, सॉरी इसकी परिधि हमें प्राप्त है टू पाई आर. तो सवाल है कि सर अर्धवृत्त की परिधि two pi r by two क्यों नहीं होता है? इसलिए नहीं होता है माय डियर स्टूडेंट, क्योंकि अर्धवृत्त जब बनाएंगे तो ऐसे कटेगा। तो बताइए इसका परिधि कैसे निकलेगा, ये अर्धवृत्त हुआ ना, तो अर्धवृत्त होता तो अगर देखो अर्धवृत्त रहता तो two pi r by two कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर देखिए कि ये एक, ठीक है, ये जब तक ऐसे नहीं बनेगा एक राउंड, ठीक है, नीचे घेरा नहीं बने तब तक अर्धवृत्त निकले, क्योंकि नीचे खाली है तो वो तो एक तरह का बर्तन बन गया, अर्धवृत्त बना कैसे, तो ऐसे में ठीक है कि टू पाई आर बटे टू करेंगे प्लस यहां से यहां तक को हम व्यास कहते हैं, तो त्रिज्या ये आर हुआ, ये आर हुआ, तो ये टू आर हो जाएगा। इसलिए अर्धवृत्त की परिधि pi r plus two r, इसलिए टू आर क्योंकि यहां से यहां तक एक लाइन जुटता है और जो व्यास के बराबर होता है, व्यास त्रिज्या का, व्यास त्रिज्या का दुगना या त्रिज्या व्यास का आधा। देखो जितना मैंने कॉन्सेप्ट आपको दिया, स्क्रीनशॉट ले लो, जितना मैंने आपको कॉन्सेप्ट दिया है अगर इतना नहीं करोगे ना तो रिजल्ट अच्छा नहीं जाएगा। अच्छा ये, ये जो आर है वो कैपिटल रखिएगा, ज़्यादा बेटर रहेगा, ऐसे करके, यानी pi r plus two r, क्योंकि वृत्त की त्रिज्या जो है उसको स्मॉल are से डिनोट किया जाता है, ठीक है। एक बार कह दीजिए कि सर बिल्कुल समझ में आ रहा है और एकदम गणित को मक्खन की तरह करेंगे। MENSURATION है, पहली क्लास है, first impression is the last impression. First impression में अगर हम आपको एक बेहतर कॉन्सेप्ट दे पा रहे हैं तो टेंशन की बात नहीं है, आगे चल के जितने भी प्रश्न होंगे। देखो एक बार मैं पूरा रिवाइज करूं फिर से, आपने समझ लिया कि MENSURATION को दो पार्ट में बांटा गया, two D and three D. Two D जिसमें लंबाई और चौड़ाई हो, थ्री डी जिसमें लंबाई चौड़ाई ऊंचाई हो। टू डी में इतने चैप्टर्स को, इतने टॉपिक्स को कवर करने हैं, थ्री डी में इतने चैप्टर्स को कवर, कवर करने हैं। आई बात समझ में, इसमें कोई डाउट नहीं, कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल आ गया। अगर बात करें क्षेत्रफल की, तो क्षेत्रफल को कहते हैं घेरा गया स्थान। मान लीजिए ये है, ठीक है, तो इसको पूरा कलर कर दीजिएगा, ठीक है, तो ये क्या निकल गया, कहेंगे सर जी क्षेत्रफल निकल गया। क्या निकल गया, क्षेत्रफल निकल गया। तो क्षेत्रफल का मतलब होता है घेरा गया स्थान, यानी सीधे सीधे कहिए लंबाई गुने चौड़ाई, ठीक है। परिमाप की बात करिए, पेरीमीटर की बात करिए, बॉर्डर। अच्छा, परिमाप, परिमाप और परिधि दोनों से सेम चीज है। परिमाप का यूज आयत और वर्ग में होता है, परिधि का वृत्त और अर्धवृत्त में होता है। कहिएगा हाँ जी सर ये बिल्कुल समझ में आ गया, ठीक है। वॉल्यूम की बात करें, आयतन, आयतन जिसमें लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई हो, इसलिए आयतन को मीटर क्यूब कहा जाता है कोई भी ऑप्शन में, ठीक है। तो एल बी एच जिसमें लंबाई चौड़ाई, अगर आप किसी भी प्रश्न में क्षेत्रफल निकालते हैं तो आपको मीटर स्क्वायर या किलोमीटर स्क्वायर लगाना पड़ेगा। अगर आप किसी भी प्रश्न में पेरीमीटर परिमाप निकालते हैं तो आपको मीटर या लीटर स्क्वायर नहीं लगेगा। लेकिन अगर आप किसी भी प्रश्न में वॉल्यूम निकालते हैं तो आपको मीटर क्यूब या किलोमीटर क्यूब करना ही पड़ेगा। मतलब जो यूनिट हो उसके ऊपर क्यू लगाना पड़ेगा, क्योंकि वॉल्यूम है आयतन। अगर इतना करके ये यूनिट आप नहीं लगाते हो तो आपके प्रश्न को गलत माना जाएगा। और इसी पर बेस्ड एक सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर हम रखते हैं। ये सब तो हम बता ही चुके हैं आपको अच्छे ढंग से, उम्मीद है कि दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। जो भी थोड़ा बहुत प्रश्न आएगा वो हम करेंगे आपको, ठीक है ना। हाँ, जो भी ये सब तो नॉर्मल है, जो भी प्रश्न आपके स्क्रीन पर आएगा उसको हम करेंगे। तो देखिए वर्ग और आयत में अभी पहले वर्ग पे चलेंगे, एक बार करके देखो, बिल्कुल सफलता मिलेगी सौ प्रतिशत। सवाल क्या कह रहा है, एक वर्ग जिसकी एक भुजा 25 मीटर है, वर्ग का क्षेत्रफल। देखो जी अभी अभी हमने बोला है कि सर जी वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है, देखो यहाँ ध्यान से, अभी अभी हमने बोला कि सर जी वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है, कहाँ गया भाई, सर जी वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है वो भुजा का स्क्वायर होता है। कहेंगे बिल्कुल जी सर, बिल्कुल आपने कहा है कि वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है वो भुजा का स्क्वायर होता है। तो वर्ग का क्षेत्रफल बराबर भुजा का स्क्वायर, भुजा है 25, अब 25 का स्क्वायर बराबर 625। अच्छा यूनिट कौन सा है भाई, मीटर है, तो क्षेत्रफल निकाल रहे तो मीटर स्क्वायर। ये कंपलसरी है, ऐसा नहीं मीटर छोड़िएगा तब भी गलत हो जाएगा, मीटर क्यों करिएगा तब भी गलत, यानी मीटर स्क्वायर ही होना चाहिए। वर्ग का क्षेत्रफल बराबर भुजा का स्क्वायर, यानी 625 मीटर का स्क्वायर। बात आई बिल्कुल समझ में। चलो फिर आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल। एक वर्ग जिसका क्षेत्रफल 400 मीटर है, वर्ग की भुजा, देखो जी वर्ग का क्षेत्रफल बराबर अभी अभी हमने फॉर्मूला बताया है कि भुजा का स्क्वायर, ठीक है, या फिर सीधे सीधे कहिए कि सर भुजा का स्क्वायर बराबर भुजा का स्क्वायर बराबर वर्ग का क्षेत्रफल, और वर्ग का क्षेत्रफल है 400। आपको चाहिए वर्ग की एक भुजा, तो जो चीज इधर स्क्वायर में उधर रूट में आ जाएगा, तो 400 की वैल्यू 20। अब भुजा है तो मीटर लिखिएगा, ना कि मीटर स्क्वायर लिख दीजिएगा, नहीं तो फिर गलत हो जाएगा। आई बात समझ में? कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल आ गई, आगे बढ़िए, ठीक है। तो क्लियरिटी हम देंगे, आज लगभग 25 से 30 क्वेश्चन हम लेकर आए। देखिए कितना पॉसिबल हो सकता है इसको सॉल्व कराने में। अगर पूरा पॉसिबल है तो बिल्कुल पूरा पॉसिबल तरीके से सॉल्व करेंगे। यहाँ तक सबको क्लियर है? कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल समझ में आ रहा है, कंसेप्ट एकदम आपको समझ में आ रहा है, कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो रहा है आप सभी का, गणित एकदम मक्खन की तरह लग रहा है सबको।
चलो फिर एक और सवाल, हाँ एक सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर जल्दी से बनाइए, क्या होगा उत्तर। कह रहे एक वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात करो जिसके विकर्ण की लंबाई आठ मीटर। देखिए हमने अभी अभी आपको बताया था कि अगर विकर्ण दिया हुआ रहे और आपसे वर्ग का क्षेत्रफल पूछे, याद करिए पहले वर्ग से रिलेटेड, फिर आयत से रिलेटेड, फिर वृत्त से रिलेटेड, हर तरह के क्वेश्चन हम लेकर आएंगे। कह रहे उस वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात करो जिसके विकर्ण की लंबाई आठ मीटर। क्षेत्रफल पूछ रहा है विकर्ण की लंबाई, तो याद करिए अभी अभी हमने आपको बताया है कि वर्ग का क्षेत्रफल बराबर, जी हाँ, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर विकर्ण का, विकर्ण का स्क्वायर अब बटे टू। तो आपको यही तो चाहिए वर्ग का क्षेत्रफल, तो विकर्ण का स्क्वायर, विकर्ण आठ है तो आठ का स्क्वायर बटे दो, तो आठ का स्क्वायर होता है चौसठ, चौसठ बटे दो, कहेंगे सर वर्ग का क्षेत्रफल जो है बत्तीस। और देखो भाई क्षेत्रफल है ना, इसलिए लास्ट में मीटर स्क्वायर जरूर लगाना। और ये पहला ही नंबर ऑप्शन आया समझ में, कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल आ गया समझ में, ठीक है। तो लेवल में किसी भी तरह का कोई कमी नहीं होगा, आप कहेंगे तो जितना लेवल, लेकिन हमने पहले ही बोला था कि हम बेसिक से पढ़ाएंगे MENSURATION. जिन बच्चों को बेसिक से पढ़ना है वो बिल्कुल आज का सेशन एक बेहतर तरीके से लाइक और शेयर कर दीजिए। अच्छा, आप लोग हमारे साथ टेलीग्राम पे जरूर जुड़िएगा, क्योंकि टेलीग्राम पर जब भी कुछ पढ़ाते हैं ना तो इस तरह से पीपीटी अवेलेबल कर देते हैं बच्चों को। साथ ही साथ आपको बहुत सारी जानकारी है, जब भी लाइव आते हैं तो नोटिफिकेशन डाल देते हैं, तो टेलीग्राम एकदम कंपलसरी है आपके लिए। एक वर्गाकार मैदान की परिधि 140 मीटर है, तो इसका क्षेत्रफल देखो जी, वर्ग का वर्गाकार मैदान की परिधि, ठीक है, तो परिधि का ये यहाँ पे हालांकि लिखना चाहिए था परिमाप, चलो कोई बात नहीं, या फिर ऐसे कर दीजिए कि वर्ग का परिमाप, वर्ग का परिमाप बराबर क्या होता है, भुजा का स्क्वायर। और आपको दिया हुआ है कि वर्ग का परि नहीं सॉरी वर्ग का परिमाप है ना चार गुने भुजा, और आपको दिया हुआ है कि वर्ग का परिमाप जो है वो 160 मीटर है। एकदम सिंपल समझिएगा कि एक वर्गाकार मैदान की परिधि, परिधि कह लो या परिमाप, अभी अभी हमने आपको बताया कि परिधि और परिमाप दोनों एक ही चीज है। तो एक वर्गाकार मैदान की परिधि 160 मीटर है, तो वर्ग का परिधि का ये परिमाप, परिमाप बराबर होता है चार गुने भुजा, और चार गुने भुजा बराबर 160, तो 40 बार में काटे तो यानी आपको भुजा बराबर कितना मिला, कहेंगे सर भुजा बराबर मिला 40 मीटर, लेकिन क्या कह रहा है वर्ग का क्षेत्रफल, ठीक है, वर्ग का क्षेत्रफल, तो आपको भी पता है कि सर वर्ग का क्षेत्रफल बराबर भुजा का स्क्वायर होता है, तो 40 का स्क्वायर बराबर 1600 इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर जो सी नंबर ऑप्शन में। वर्ग का क्षेत्रफल बराबर भुजा का स्क्वायर, और भुजा 40 है तो 40 का स्क्वायर होगा 1600।
ठीक है। और क्षेत्रफल कह रहा है तो आप अपने मन से मीटर का स्क्वायर लगाइएगा, अगर मीटर लिखिएगा तो सरासर गलत होगा, वो अलग बात है कि ऑप्शन के हिसाब से आप आंसर कर लीजिएगा। क्लियरिटी मिलना चाहिए ताकि कभी भी किसी को बताना हो, कोई भी एग्जाम में क्लियरिटी चाहिए, एक्सप्लेन करना हो किसी को, ठीक है, तो जीवन में हमेशा काम देगा। चलो जी एक और सवाल कह रहा है, एक वर्ग जिसकी एक भुजा छः मीटर है, वर्ग का परिमाप, ठीक है, दोनों चीज बोल रहा है, वर्ग का परिमाप और विकर्ण। तो देखिए पहले आप निकाल लीजिए परिमाप। वर्ग का परिमाप बराबर फॉर्मूला होता है चार गुने भुजा, ठीक है। क्षेत्रफल रहता तो अलग बात है, भुजा का स्क्वायर, लेकिन वर्ग का परिमाप कह रहा है तो वर्ग की परिमाप बराबर चार गुने भुजा, तो चार गुने छः, छः चक चौबीस क्या मीटर, क्योंकि परिमाप को मीटर से सूचित करते हैं। वर्ग का परिमाप तथा वर्ग का विकर्ण, तो वर्ग का विकर्ण बराबर जो फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला इसलिए लिख देते हैं क्योंकि वे स्टार्टिंग है ना, वर्ग का विकर्ण बराबर फॉर्मूला होता है रूट टू इंटू भुजा, ठीक है। तो यानी सीधे सीधे कहिए रूट दो गुने भुजा है छः, तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं छः रे छः रूट दो, ठीक है। तो एक हो जाएगा, ऑप्शन में मिस्टेक है कोई बात नहीं, एक हो जाएगा चौबीस मीटर और एक हो जाएगा छः रूट दो। चलिए ऑप्शन नहीं मिल रहा है, बिल्कुल परेशान मत होइए, ठीक है। यहाँ पर छः रूट दो अगर हम करते हैं तब ठीक था, एक होता छः रूट दो, एक होता चौबीस। खैर कोई बात नहीं, हमने आंसर ऊपर लिख दिया है, ऑप्शन की कोई आवश्यकता ही नहीं बन रही है। कहिए कि सर यहाँ तक सीख पा रहे हैं आप लोग, सब लोग यस या नो में जवाब दीजिए। चलिए क्वेश्चन हम आपके स्क्रीन के ऊपर रखते हैं, देखिए तो जरा बनता है या नहीं। बनाइए। एक वर्ग का विकर्ण पंद्रह रूट टू सेंटीमीटर है, वर्ग का क्षेत्रफल। अच्छा ये वाला समझ में आ गया सबको, पांच नंबर? कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल आ गया। तो चलिए छह नंबर बनाइए कि एक वर्ग का विकर्ण पंद्रह रूट टू सेंटीमीटर है तो वर्ग का क्षेत्रफल। बहुत ही आसान है, विकर्ण दिया हुआ है, क्षेत्रफल निकालना है। बताए थे ना अभी कि वर्ग का क्षेत्रफल बराबर होगा विकर्ण का स्क्वायर बटे दो। वर्ग का क्षेत्रफल बराबर, ठीक है, किसका क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर जो होता है वो होता है विकर्ण का स्क्वायर। तो विकर्ण है पंद्रह रूट टू का स्क्वायर अब बटे ए बटे टू, सॉरी बटे टू, ठीक है ना। तो आप इसको ऐसे कर सकते हैं, देखिए बहुत ही सिंपल है। वर्ग का क्षेत्रफल बराबर फॉर्मूला होता है कि विकर्ण का स्क्वायर करके बटा में टू, शुरू में ही हमने बताया। तो विकर्ण पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस और गुने रूट टू रूट दो, देखिए पहले तो इसका स्क्वायर करेंगे, ठीक है ना, पंद्रह का स्क्वायर तो दो सौ पच्चीस और रूट दो का स्क्वायर करेंगे तो रूट दो से स्क्वायर से रूट कट जाएगा तो आएगा दो। अब बटे दो करेंगे, दो से दो कट गया यानी दो सौ पच्चीस मीटर स्क्वायर, ये उत्तर हो गया। अच्छा सेंटीमीटर में है, चलो कोई बात नहीं भाई, यहाँ पे लगा देंगे। देखो यूनिट सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, कितना भी बना लो संतुष्टि तो तभी मिलेगा जब यूनिट समझ में आएगा कि मीटर लगाना है, किलोमीटर लगाना है, मीटर स्क्वायर लगाना है, किलोमीटर स्क्वायर लगाना है। चलिए एक सवाल हम आपके स्क्रीन के ऊपर रखते हैं और उम्मीद है कि इसका उत्तर आप लोग जल्दी से जल्दी दे पाएंगे। फटाफट इसका, इस प्रश्न का उत्तर दीजिए तो। चलिए एक बहुत ही शानदार प्रश्न आपके स्क्रीन के ऊपर है, उम्मीद है कि आपको इस प्रश्न में संतुष्टिजनक उत्तर दे पाएंगे हम। सवाल कह रहा है भाई कि दो वर्गों के क्षेत्रफल, दो वर्गों के क्षेत्रफल में एक अनुपात चार का अनुपात है, तो भुजाओं में क्या अनुपात होगा। देखिए मान लीजिए दो वर्ग है ए और बी, ठीक है, और यहाँ पर अगर बात करें क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल आपको दिया हुआ है एक अनुपात चार, आपसे पूछ रहा है भुजा, तो आपको पता है कि भुजा का स्क्वायर करेंगे, समझिए भुजा का स्क्वायर करेंगे तो क्षेत्रफल निकलेगा। बात समझ में आई? कहेंगे सर भुजा का स्क्वायर करेंगे, क्योंकि वर्ग का क्षेत्रफल बराबर ही होता है भुजा का स्क्वायर, तो कहेंगे सर भुजा का जब स्क्वायर करेंगे तब क्षेत्रफल निकलेगा, लेकिन आप तो कह रहे हैं कि क्षेत्रफल से हमको भुजा बताओ, रूट कर दीजिए, क्योंकि स्क्वायर का उल्टा रूट होता है, ठीक है ना। आप ही सोचिए कि भुजा स्क्वायर करने के बाद एक आया, अब भुजा का स्क्वायर करने के बाद चार आया। यहाँ देखिए वर्ग का क्षेत्रफल बराबर क्या फॉर्मूला होता है, भुजा का स्क्वायर। अब भुजा का स्क्वायर किए तो चार आया, तो भुजा करेंगे तो रूट में जाएगा ना जी, कहेंगे जी सर लगता है, कह तो बिल्कुल आप सही रहे और बिल्कुल सही ही कहेंगे, इसलिए हम अपने मन से कहेंगे कि भाई क्षेत्रफल रूट, रूट एक करेंगे तो एक ही आएगा, लेकिन रूट चार करेंगे तो यहाँ पर दो आएगा, यानी भुजा का। सिंपल याद रखिए, भुजा से क्षेत्रफल चाहिए तो स्क्वायर करेंगे, लेकिन क्षेत्रफल से भुजा चाहिए तो रूट करेंगे, ठीक है। और स्क्वायर और रूट एक दूसरे का व्युत्क्रमानुपाती होता है, एक दूसरे का अपोजिट होता है। यहां तक समझ में आया? कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल हो गया। एक बार सब लोग कमेंट करिए समझ में आया कैसे। क्षेत्रफल दिया हुआ है आपको, क्षेत्र भुजा का स्क्वायर करते हैं तब क्षेत्रफल आता है, और आपको क्षेत्रफल से भुजा में चाहिए तो रूट करिएगा, या फिर आप इसको ऐसे कह दीजिए कि सर भुजा क्षेत्रफल से भुजा करने के लिए रूट किया जाता है, तो root one ratio root four, तो रूट एक का वर्गमूल एक ही होगा और चार का वर्गमूल दो होगा। ये इस प्रश्न का उत्तर है।
एक नंबर ऑप्शन। बात समझ में आया? कहेंगे सर बिल्कुल समझ में आया। देखो पहला क्लास जिसको अच्छा लगे, नीचे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है आपके लिए, जितना ज़्यादा से ज़्यादा मैसेज करें सर दूसरा क्लास कब आएगा, दूसरा कब कब आएगा, दूसरा कब आएगा। जैसे ही पहला का डिमांड बढ़ा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये ये क्लास अगर आप लोगों ने पहुंचाया तो दूसरा बहुत जल्द आएगा। आप लोग हमारे एप्लीकेशन जरूर इंस्टॉल करिएगा, वहाँ पे बहुत सारी नई नई बैचेस हम लॉन्च कर रहे हैं, मैथ की, REASONING की, जीके जीएस की भी क्लासेस हमारी टीम आ रही है बहुत जल्द लेकर, REASONING इंग्लिश की भी बैचेस, और हम एक बहुत ही शानदार बैच शुरू कर रहे हैं जिसकी जिसके बारे में आपको एप्लीकेशन के ऊपर जानकारी मिल जाएगी। एप्लीकेशन का नाम है DREAM Classes ऑफिशियल। एक और सवाल है जी, देखिए दो वर्ग के क्षेत्रफल का अनुपात, मान लीजिए दो ठो वर्ग है ए और बी, और आपको क्षेत्रफल का अनुपात दिया हुआ है चार अनुपात नौ, तो परिमाप पूछ रहा है, तो परिमाप पहले बाद में निकालिएगा, पहले भुजा निकालिए। बात आई समझ में? तो आपको पता है कि क्षेत्र भुजा से क्षेत्रफल करना हो तो स्क्वायर, लेकिन क्षेत्रफल से भुजा करना हो तो वर्ग करेंगे, ठीक है, वर्गमूल करेंगे तो चार रूट चार और रेशियो रूट नाइन, तो आप कहेंगे सर चार का दो और नौ का तीन। बात समझ में आया? अगर इसको उसकर करना, जैसे मान लीजिए कि भुजा दिया रहा था क्षेत्रफल पूछता है, तो वर्ग का क्षेत्रफल और भुजा का स्क्वायर स्क्वायर कर देंगे। यहाँ तो भाई क्षेत्रफल ही दिया है, भुजा पूछ रहा है, हालांकि पूछ तो रहा है परिमाप, लेकिन पहले भुजा तो निकाल लीजिए। तो हमें क्या पता चला कि सर वर्ग की प्रत्येक भुजाएं जो है वो दो दो, एक का दो आया एक का तीन। अब आपसे भुजा नहीं पूछ रहा है, पूछ रहा है कि वर्ग की उसी वर्ग की परिमाप, तो परिमाप बराबर भुजाओं का योग, वर्ग की चार भुजाएं, तो दो दो को चार बार जोड़िए, चाहे दो गुने चार करिए, ये आएगा आठ, क्योंकि वर्ग का परिमाप बराबर चार गुने भुजा, तो चार दूनी आठ, यहाँ तीन चक बारह, क्योंकि चार से गुणा किए, काट के उतना ही आया, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, यानी आपका उत्तर यही हो गया बी नंबर ऑप्शन दो अनुपात। परिमाप पूछ रहा था ना पेरीमीटर, चलो भाई हो गया उत्तर। यहां तक बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आप लोगों को समझ में आ रहा है? कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल आ रहा है। आ रहा है समझ में, या ऐसे ही हाँ जी हाँ जी कर दोगे फिर लोग? एक बार लाइक करो सब लोग जल्दी जल्दी से वीडियो को शेयर करते हुए, और बिल्कुल एक लेवल देने वाले हैं MENSURATION में आपको, और एक बार आप मुझसे MENSURATION पढ़ के देखिए, बार बार पढ़ने की कोई आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी, चाहे वो कितना भी बड़ा टीचर क्यों ना हो, आपको मन ही नहीं करेगा। ये हम नहीं करें कि वो अच्छा नहीं पढ़ेंगे, आपको उनसे मन ही नहीं भरेगा। जब आप एक बार मुझसे पढ़ लोगे ना तो फिर जरूरत ही नहीं पड़ेगी किसी और की। हम ये नहीं कहते कि भाई वो अच्छा पढ़ाएंगे खराब, वो बिल्कुल हमारी आदत नहीं है, ठीक है ना। सब लोग अच्छा पढ़ाते हैं, लेकिन हमारे पढ़ने के बाद आप बताना कि कैसा लेवल दे रहे हैं।
ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत इंपॉर्टेंट। यहां पर मैं इसको लिख देता हूं वायरल प्रश्न, बहुत पूछा गया है ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर्स में, और अभी तो हम आपको बेसिक दे रहे हैं, ज़्यादा लेवल अभी तक हम आपको लेके नहीं गए, क्योंकि हमारा एक ही मानना है जिस स्टूडेंट को बेसिक ना आए वो लेवल क्या खाक बनाएगा, हाँ? तो इसीलिए पहला जो क्लास रहेगा वो बिल्कुल बेसिक लेवल से रहेगा। जैसे ही आप दूसरे क्लास में आओगे MENSURATION में, ऑटोमेटिकली क्वेश्चन का लेवल बढ़ेगा। एक वर्ग तथा उस वर्ग के विकर्ण पर खींचे गए वर्गों के क्षेत्रफल में क्या अनुपात, बहुत बेहतरीन सवाल है ये। पहले तो हम एक वर्ग बनाने की कोशिश करेंगे। लीजिए भाई, हमने एक वर्ग तैयार कर दिया और कह रहे हैं एक वर्ग तथा उस वर्ग के विकर्ण से, तो उस वर्ग का विकर्ण ये है, ठीक है ना। सवाल एकदम ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा हमारी बात। कह रहा है एक वर्ग तथा उस वर्ग के विकर्ण, चाहे तो डायरेक्ट भी बना सकते हैं, पहले इसको देखिए खींच के हम दिखाते हैं, फिर आप अपने आप समझ में आ जाएगा आप लोगों को, ठीक है। यहाँ देखिए कलर मैं यहाँ से चेंज कर लूँ, हम्म, पहले एक बार फिगर मैं बना दूं, उसके बाद कहना कि जी सर बिल्कुल सही कर रहे हैं आप, ठीक है। एकदम गणित मक्खन होगा, परेशान मत होइए, बिल्कुल दावे के साथ कहते हैं हम। पहले एक फिगर अच्छे से बन तो जाए। हम्म, देखो सवाल बहुत ही बेहतरीन था, थोड़ा सा हमें लगा इससे आसान तो हम पेन से बना देते आप लोगों के लिए। सवाल कह रहा है एक वर्ग है और उस वर्ग के विकर्ण पर एक नया वर्ग बनाया गया, तो एक वर्ग है और इस वर्ग का विकर्ण यही है ना भाई साहब। यहाँ देखो कह रहा है एक वर्ग है और उस वर्ग के विकर्ण पर खींची गए वर्गों के क्षेत्रफल में क्या अनुपात होगा। तो पहले हमने एक वर्ग बनाया, इस वर्ग के विकर्ण से एक और नया वर्ग बनाया। तो मान लीजिए ये जो व्हाइट वाला वर्ग दिख रहा है, आपको पता है कि वर्ग की सभी भुजाएं आपस में बराबर है, तो आप कुछ भी लिख सकते हो। मान लो हमने लिख लिया कि पहली भुजा ए, तो ये भी ए, ये भी ए और ये भी ए। क्यों? क्योंकि सर जी वर्ग की सभी भुजाएं आपस में बराबर है। यक्स मानोगे तो सबको यक्स मानना पड़ेगा, कुछ भी मानोगे, एक मानोगे तो सबको एक मानना पड़ेगा। हमने अल्फा बीटा में सबसे अच्छा ए समझा। कह रहा है एक वर्ग तथा उस वर्ग के विकर्ण पर खींची गई वर्गों के क्षेत्रफल। तो अब बताइएगा कि ये अगर वर्ग की सभी भुजाएं आपस में बराबर हो तो ये क्या है, एक वर्ग का विकर्ण है, उसी वर्ग का विकर्ण है। तो वर्ग का विकर्ण बराबर क्या फॉर्मूला बताएं, रूट टू ए, यस या नो। देखिए ना, कह रहा है एक वर्ग की सभी भुजाओं को अगर हमने ए माना तो उस वर्ग का विकर्ण क्या होगा, रूट टू ए। और याद करिए कि सर ये जो वाइट वाला का विकर्ण ये हुआ, ये इसका विकर्ण इसका क्या बन गया, सभी भुजाओं, मतलब इसका समझिए इस इस वर्ग का विकर्ण जो है वो इस वाले वर्ग का क्या बन गया, भुजा बन गया। जब एक भुजा रूट टू है तो आपको पता है वर्ग की सभी भुजाएं आपस में बराबर है, तो ये भी रूट टू ए, ये भी रूट टू ए, ये भी रूट टू ए, यानी वर्ग की सभी भुजाएं आपस में बराबर हो गई। तो सवाल कह रहा है दोनों के क्षेत्रफल का अनुपात। तो देखो ये तो भुजा है, आपको चाहिए वर्ग के क्षेत्रफल का रेशियो, ठीक है, वर्ग का क्षेत्रफल, ठीक है ना, वर्ग का आपको चाहिए क्षेत्रफल। तो सिंपल सी बात है कि पहला वर्ग रेशियो दूसरा वर्ग, पहले वर्ग का क्षेत्रफल चाहिए तो भुजा का स्क्वायर यानी यहाँ कर देंगे ए का स्क्वायर, दूसरे वर्ग का क्षेत्रफल चाहिए तो रूट टू यानी भुजा का स्क्वायर यानी रूट टू का स्क्वायर। तो ये तो ए स्क्वायर ही हो जाएगा, लेकिन यहाँ रूट से स्क्वायर कट जाएगा तो टू हो जाएगा, two A square, A square से ए स्क्वायर कट गया एक बार में, यानी इनके रेशियो का जो अनुपात होगा, वर्ग के क्षेत्रफल का जो अनुपात होगा वो एक अनुपात दो होगा, बी नंबर ऑप्शन। थोड़ा सा देखिए, थोड़ा सा समझिए, क्योंकि थोड़ा सा लेवल है इस क्वेश्चन में, सॉल्यूशन अपने आप दिख जाएगा इसके अंदर, एक बार बस देखिए तो सही। आज वर्ग के ऊपर जितने भी डाउट है वो सारे क्लियर कर दिए जाएंगे, ताकि आगे चलकर जितने भी प्रश्न हम आपके लिए लेकर आए उसमें आपको बेहतर से बेहतर समझ में आए। बात समझ में आई? कहेंगे जी सर बिल्कुल आ गई। एक बार देखिए, विचार करिए, सोचिए कि क्या जो हम बता रहे हैं वो बिल्कुल सही है। एक वर्ग है और उस वर्ग का विकर्ण पर एक और वर्ग बना, तो जो वर्ग था और उससे जो नया वर्ग बना उन दोनों के क्षेत्रफल का अनुपात, तो कुछ नहीं किए, रूट टू ए का स्क्वायर कैसे किए, ठीक है ना, आप इसको ऐसे लिख सकते हैं रूट टू का स्क्वायर इंटू ए का स्क्वायर, तो स्क्वायर से रूट कट गया, टू इंटू ए का स्क्वायर, तो टू ए स्क्वायर, ठीक है। तो चीजें बिल्कुल आसान हो जाएगी जब आपकी जब आपकी सोचने की क्षमता बढ़ेगी तो, ठीक है। चलो फिर एक और सवाल, जब सोच ही रहे तो एक बार और करते हैं। सवाल देखिए बड़ा बेहतरीन है आपके स्क्रीन के ऊपर। सवाल क्या कह रहा है कि 6 मीटर भुजा की एक वर्गाकार फर्श पर 20 सेंटीमीटर गुने 30 सेंटीमीटर आकार के कितने पत्थर लग सकते हैं। देखो एक फॉर्मूला बताते हैं आपको, अगर ऐसा प्रश्न आ जाए तो लगाए जाने वाले पत्थरों की संख्या अगर पूछे, ठीक है, पत्थरों की अगर आपसे संख्या पूछे, जैसा कि पूछ भी रहा है, तो वर्गाकार फर्श का क्षेत्रफल निकाल दीजिएगा। वर्गाकार फर्श का क्षेत्रफल निकालकर आप भाग दे दीजिएगा प्रत्येक पत्थर का क्षेत्रफल, ठीक है, प्रत्येक पत्थर का क्षेत्रफल। तो सिंपल सी बात है, देखो जी वर्ग की भुजाएं जो है वो छह मीटर है, लेकिन ये सेंटीमीटर है, तो मीटर को पहले सेंटीमीटर में कन्वर्ट करिएगा। और वर्ग की भुजाएं आपस में बराबर होती है तो वर्गाकार फर्श का क्षेत्रफल यानी भुजा का स्क्वायर, तो छः मीटर में क्या लिख सकते हैं, 600 सेंटीमीटर। तो आप क्या करिएगा, 600 सेंटीमीटर का स्क्वायर करिएगा, तो 600 गुने 600, सिंपल सी बात है, वर्ग का क्षेत्रफल और भुजा का स्क्वायर, और वर्ग की प्रत्येक भुजा 6 मीटर है, हमने सेंटीमीटर में बदला तो 600 का स्क्वायर यानी 600 गुने 600। अब बटे बच्चे प्रत्येक पत्थर का, तो पत्थर की लंबाई 20 सेंटीमीटर है, चौड़ाई 30 सेंटीमीटर। अगर बड़े क्षेत्रफल में से या कहिए दीवार के क्षेत्रफल में पत्थर के क्षेत्रफल से अगर हम भाग देते हैं हर प्रश्न में, तो यहाँ से हम ये निकाल सकते हैं कि हम यहाँ पर कितने पत्थर लगाएंगे। बात समझ में आई? कहेंगे सर बिल्कुल आ गया। डबल जीरो से डबल जीरो, दो तिया छः, तीन से तीन कट गया। कहेंगे सर 600 पत्थर लगा सकते हैं। कितने पत्थर लगा सकते हैं? 600 पत्थर लगा सकते हैं। डी नंबर ऑप्शन आपका उत्तर हो गया। यहां तक क्लियर है आप सभी को? कह दीजिए सर बिल्कुल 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 समझ में आ रहा है, आ रहा है ना? चलो फिर, कुछ लोगों का मानना था कि राहुल सर एडवांस नहीं पढ़ाते हैं, आज हम उन्हें ये कहना चाहते हैं भाई राहुल सर बहुत बिजी शेड्यूल रहता है इसलिए समय नहीं निकाल पाते। आज आपके जो सोचने की जो एक्टिविटी थी वो हमने आपको चेंज कर दिया, नहीं कि नहीं सर एडवांस भी पढ़ाते हैं वो भी बेहतर तरीके से, और कितना बेहतर पढ़ा रहे हैं वो आपसे अच्छा कौन जान सकता है, क्योंकि हम तो पढ़ाते हैं, जज तो आप लोग करते हैं ना भाई। नहीं चलो फिर जब जज कर ही रहे हो तो वर्ग से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन और हैं, हम सोच रहे पहले उसको खत्म कर दे तब आयत शुरू करेंगे, क्योंकि देखो टॉपिक बाय टॉपिक पढ़ोगे ना तो आसान हो जाएगा, ऐसे घुमा घुमा के या बीच बीच में मिक्स क्वेश्चन लाएंगे ना समझ नहीं आएगा। पहले वर्ग क्लियर कर लो, फिर आयत, फिर फिर वृत्त, फिर समचतुर्भुज, जितना भी है टू डी पहले क्लियर कर लो, फिर टॉप हंड्रेड क्वेश्चन लगा देंगे टू डी के ऊपर, फिर थ्री डी में भी पहले एक एक टॉपिक क्लियर कर लो, फिर टॉप हंड्रेड लगा देंगे। कैसी रणनीति है हमारी, कैसा सोचे जरा बताएंगे। एक वर्ग की भुजा चार मीटर है, वर्ग का विकर्ण की लंबाई, तो देखिए भुजा दिया हुआ है वर्ग के विकर्ण की लंबाई, तो वर्ग का विकर्ण बराबर होता है रूट दो गुने भुजा, यानी रूट टू इंटू ए, ए की वैल्यू चार, या फिर आप इसको ऐसे लिख सकते हैं चार रूट टू है ऑप्शन में।
जो आसान है उसके ऊपर टाइम पास नहीं करना है, लेकिन कुछ क्वेश्चन हाई लेवल का भी आएगा, थोड़ा समय दीजिए। कह एक वर्ग की भुजा चार मीटर है तो इस वर्ग के विकर्ण की लंबाई, तो वर्ग का विकर्ण बराबर जो होता है वो रूट दो गुने भुजा, यानी रूट टू इंटू फोर यानी चार रूट दो आंसर हो जाएगा। सवाल है एक वर्ग के विकर्ण की लंबाई छः सेंटीमीटर है तो वर्ग का क्षेत्रफल। अभी अभी हम आपको बताएं कि अगर विकर्ण की लंबाई दी हुई रहे और आपसे पूछे वर्ग का क्षेत्रफल, तो आपको क्या करना है, विकर्ण का स्क्वायर बटे टू, यानी छत्तीस बटे दो, उत्तर हो गया अट्ठारह। और क्षेत्रफल पूछ रहा है तो स्क्वायर लगाइएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है ना। सवाल बहुत ही मक्खन की तरह है और इतना पढ़ने के बाद कोई भी एग्जाम में छूटेगा नहीं, लेकिन हाँ पूरा पढ़ना है, ऐसे नहीं कि थोड़ा बहुत पढ़ के जाइएगा तो कहिएगा कि रिजल्ट हो जाएगा, ये पॉसिबल ही नहीं है आपका, ठीक है। चलिए फिर एक और सवाल हम आपकी स्क्रीन के ऊपर रखते हैं। सवाल देखिए बड़ा बेहतरीन है जी कि उस वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा जिसके वर्ग के विकर्ण की लंबाई पाँच रूट दो। तो वर्ग का क्षेत्रफल बराबर फॉर्मूला होता है, ठीक है, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर फॉर्मूला होता है कि विकर्ण का स्क्वायर, विकर्ण का स्क्वायर बटे दो। तो ऑब्वियसली सिंपल सी बात है कि विकर्ण कितना है, विकर्ण की लंबाई पाँच रूट दो है, तो पाँच रूट दो का स्क्वायर अब बटे दो तो दो करेंगे तो देखिए पाँच का स्क्वायर पच्चीस और रूट रूट गुने स्क्वायर कट जाएगा तो दो, सिर्फ दो बचेगा, अब बटे दो तो दो से दो कट गया यानी पच्चीस सेंटीमीटर है भाई। अच्छा मीटर है तो क्षेत्रफल पूछ रहे हैं इसलिए मीटर स्क्वायर लगाएंगे। तो छोटी छोटी बातें, छोटी छोटी चीजें ये सॉल्व करने आता है ना। पाँच रूट दो, पहले पाँच का स्क्वायर पच्चीस और स्क्वायर से रूट कट गया तो दो बच गया, तो दो से दो कट गया, ऊपर नीचे पच्चीस मीटर स्क्वायर है ऑप्शन में जी। आपका डी नंबर ऑप्शन उत्तर हो गया इस प्रश्न का। समझ में आ रहा है? इतना लग रहा है गणित मक्खन है, बिल्कुल मक्खन बना के छोड़ेंगे हम भी भाई। मांझी द माउंटेन मैन है, जब तक छोड़ेंगे नहीं तब तक हम भी छोड़े, इसको तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, ठीक है। चलो फिर एक और सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर हम रखते हैं और आप हमें दीजिए इस प्रश्न का उत्तर। चलिए लेवल है, एक बार देखिए और बन जाए तो ठीक है, वरना कहीं देखिए ये तो क्लियर हो गया आपका, छूटना नहीं चाहिए। ये वाला उत्तर दीजिए आप। पच्चीस सॉरी अट्ठाईस सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग के अंदर बनाए जा सकने वाली सबसे बड़े वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा। देखिए वर्ग के अंदर वृत्त बनाइए और वो भी वर्ग की भुजा जो होगी वो 28 सेंटीमीटर होगी। चलो लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, और भाई हम भी कोशिश करते हैं, ठीक है, लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। सवाल क्या करें, 28 सेंटीमीटर भुजा वाले एक वर्ग के अंदर, तो पहले 28 सेंटीमीटर भुजा का एक वर्ग बनाइए, जैसा कि आपने देखा कि हमने बना दिया। इस वर्ग के अंदर एक वृत्त का निर्माण कीजिए, ठीक है, 28 सेंटीमीटर भुजा, 28 सेंटीमीटर की भुजा वाले वर्ग के अंदर बनाए जा सकने वाली सबसे बड़े वृत्त का, अच्छा वृत्त पूछ रहा है, वृत्त सर्कल जिसकी बात कर रहे हैं, तो पहले हम एक सर्कल की निर्माण, सर्कल का निर्माण करके देखते हैं। उम्मीद है कि बिल्कुल सेट हो जाएगा यहाँ से। चलो कोई बात नहीं, हो जाएगा, टेंशन। हाँ ये है आपका क्वेश्चन, यही है। कह रहे सवाल कि 28 सेंटीमीटर भुजा, मतलब वर्ग के सभी भुजाओं की जो लंबाई है वो 28 सेंटीमीटर है, इधर भी 28, इधर भी 28, इधर भी 28 और इधर भी 28। ध्यान से देखना, लेवल है क्वेश्चन में। कह रहे 28 सेंटीमीटर की भुजा वाले वर्ग के अंदर बनाई जा सकने वाली सबसे बड़े वृत्त का क्षेत्रफल। यहां देखो, आप ध्यान से देखो, कुछ इसके अंदर एक क्लू मिलेगा आपको। क्लू क्या मिला कि सर ये जो वर्ग का वर्ग का जो भुजा है सब 28 28 है, क्या वर्ग की भुजा वृत्त के व्यास के बराबर है? क्या वर्ग की भुजा वृत्त के व्यास के बराबर है? यहां पर बनाते हैं ऐसे, सब लोग कहिएगा यस या नो। क्या वर्ग की भुजा वृत्त के व्यास के बराबर है? कहेंगे लगता तो है सर, क्योंकि वर्ग की सभी भुजाएं 28 28 है, तो जहां से वर्ग की भुजा देखो ये 28 है तो ये वाला लाइन भी 28 होगा। अगर इसको केंद्र ओ मान ले तो ये 14 सेंटीमीटर, ये 14 सेंटीमीटर, यानी आर का वैल्यू मिल गया, सेंटीमीटर है ना, 14 सेंटीमीटर। कैसे मिला? क्योंकि वर्ग की भुजा वृत्त के व्यास के बराबर है, क्योंकि वर्ग की भुजा 28 है तो व्यास भी तो 28 ही है, और व्यास त्रिज्या का, त्रिज्या जो है वो व्यास का आधा होता है, यानी 14 इधर 14 उधर, यानी आर की वैल्यू 14 मिल गया। वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल चाहिए, बस इतना ही तो चाहिए था आर का मान। वृत्त का क्षेत्रफल बराबर पाई आर स्क्वायर, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात और आर की वैल्यू चौदह गुने चौदह, तो ये आपका हो जाएगा सात दूनी चौदह, बाईस दूनी चौवालीस, चौवालीस गुने चौदह करिएगा ना तो हमको लगता है 616 आएगा। ठीक है, हाँ लास्ट में 616।
ठीक है, हाँ ठीक है, 616 सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि क्षेत्रफल चाहिए। कैसा लगा ये क्वेश्चन? लेवल बताइएगा, बताने का तरीका बताइएगा, कैसा लग रहा है, समझ में आ रहा है? कॉन्सेप्ट एकदम डाउट क्लियर हो रहा है, यस या नो? कुछ नहीं है, बारीकी से क्वेश्चन दिया हुआ था और हमने बारीकी से सॉल्व किया। हमें दिखा कि वर्ग का जो भुजा है वो वृत्त के व्यास को डिनोट कर रहा है, कॉपी में नोट करिएगा। अब वृत्त का क्षेत्रफल बराबर होता है पाई आर स्क्वायर। चलिए अगला क्वेश्चन चले, बिल्कुल चलते हैं, ready for the next. Same to same है, इस बार पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या का वृत्त है और इसके अंदर बनाई जा सकने वाली, देखो उस समय वर्ग के अंदर वृत्त था, इस बार वृत्त के अंदर वर्ग है। क्या बात है, लेवल है इस बार फिर से। देखिए इसमें क्या था, इसमें था कि वर्ग के अंदर वृत्त है, लेकिन यहाँ देखिए इसमें है वृत्त के अंदर वर्ग। दोनों क्वेश्चन अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उम्मीद है कि आप सौ प्रतिशत सीख पाएंगे। सही बात या गलत बात कहेंगे सर बिल्कुल सही है। पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त है, तो पहले एक वृत्त का निर्माण किए, ठीक है, और मान लीजिए कि इसकी त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर, वृत्त के अंदर देखो क्या कह रहा है सवाल, कह रहा है पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या के पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के अंतर्गत बनाई जा सकने वाली सबसे बड़े वर्ग का क्षेत्रफल। सबसे बड़े वर्ग का क्षेत्रफल चाहिए, ये वर्ग होगा, हालांकि ये वर्ग है नहीं, तो चलो एक थोड़ा सा वृत्त को और छोटा पतला करते हैं ये, हाँ चलिए चलो मानकर चलते हैं, थोड़ा बहुत उन्नीस बीस होता है, ठीक है। सवाल देखिए, कह रहे पांच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के अंतर, मतलब वृत्त की त्रिज्या पांच सेंटीमीटर है, पांच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के अंतर्गत बनाई जा सकने वाली सबसे बड़े वर्ग का क्षेत्रफल। अच्छा यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ पर हमने ध्यान दिया था कि वृत्त का जो वर्ग की एक जो भुजा है वो वृत्त के व्यास के बराबर है, हमने अपने आप निकाला। अब वर्ग की भुजा अट्ठाईस है तो व्यास भी अट्ठाईस होगा, तो त्रिज्या चौदह चौदह, यानी आर का मान हमें प्राप्त हो गया चौदह सेंटीमीटर। यहाँ क्या प्राप्त हो रहा है, यहाँ सर कहेंगे कि ये जो वर्ग का विकर्ण है, ध्यान से सुनना हमारी बात, ये वर्ग का विकर्ण जो है देखो ना ध्यान से, ये वर्ग का जो विकर्ण है वो वृत्त का व्यास नहीं है। व्यास जो केंद्र से होकर गुजरे बिल्कुल पूरा पूरी बीच से, व्यास उसी को कहते हैं जो वृत्त के केंद्र से होकर गुजरे और वृत्त को दो भागों में बांट दे या चिन्हित कर दे, जो भी कह सकते हैं आप लोग। तो कह रहे पांच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के अंतर्गत बनाई जा सकने वाली सबसे बड़े वर्ग का क्षेत्रफल। तो देखो भाई, वृत्त की त्रिज्या पांच है तो ये भी पांच होगा और ये भी पांच होगा। जब ये भी पांच होगा ये भी पांच होगा तो वर्ग का विकर्ण कितना मिला, या फिर वर्ग की भुजा जो है वो कितने के बराबर है? नहीं, विकर्ण है ना जी। सबसे बड़े वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा, ठीक है। तो हमको क्या मिला, कहेंगे सर हमको विकर्ण मिल गया दस सेंटीमीटर। बात समझ में आया? क्या ये समझ में आया नहीं आया? फिर से करेंगे नहीं तो। कह रहा है कि पांच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के अंतर्गत बनाई जा सकने वाले सबसे बड़े वर्ग का क्षेत्रफल। तो वृत्त की त्रिज्या पांच सेंटीमीटर, तो वृत्त का व्यास हो गया दस सेंटीमीटर, और वृत्त का व्यास जो है वो वर्ग का विकर्ण बना दिया। देखिए ना, विकर्ण ऐसे ही होता है ना, और वृत्त का व्यास भी ऐसे ही होता है। व्यास चाहो तो ऐसे भी बना सकते हो, लेकिन जब हमें उधर से नीड है तो फिर इधर से क्यों बनाए, ठीक है ना। तो वर्ग का विकर्ण हो गया दस, और आपसे पूछ रहे हैं वर्ग का क्षेत्रफल, तो हमने अभी अभी आपको बताया था कि क्षेत्रफल बराबर फॉर्मूला होता है विकर्ण का स्क्वायर बटे टू। विकर्ण दस है तो दस का स्क्वायर बटे दो, यानी सौ बटे दो, यानी पचास सेंटीमीटर स्क्वायर। क्षेत्रफल पूछ रहा है ना, पचास सेंटीमीटर स्क्वायर। कैसा लगा? जल्दी से कॉपी में नोट करिए और एक बार आंसर दीजिएगा कैसा लग रहा है। समझ पा रहे हैं, सीख पा रहे हैं, पक्का सीख रहे हैं? <laughs> तो पहला क्लास इंटरेस्टिंग बना के देंगे तभी तो दूसरा क्लास का आप डिमांड करेंगे। पहला ही क्लास एकदम नॉर्मल रखेंगे, सही से नहीं समझाएंगे। चलो फिर एक और सवाल रखे स्क्रीन पे। ये वाला समझ में आ गया चार नंबर, ये पांच नंबर आ गया समझ में, तो लीजिए छह नंबर बनाइए जल्दी से, ठीक है। ये छह नंबर आपके स्क्रीन के ऊपर। याद करिए, इस टाइप का क्वेश्चन आपको परसेंटेज और प्रॉफिट एंड लॉस में भी पढ़ाए थे। ध्यान से आपने अगर हम मुझसे पढ़ा होगा तो ध्यान दीजिए, ध्यान से सुनिए। यस या नो पढ़ाया था ना, कहिएगा हाँ सर लग तो रहा है कि जाना पहचाना वर्षों पुराना क्वेश्चन है। तो भाई जब जाना पहचाना वर्षों पुराना है ही तो कर दीजिए उत्तर। इसको एक फॉर्मूला से बना सकते हैं, plus minus A plus minus B plus minus A B by hundred. कह रहा है एक वर्ग की प्रत्येक भुजा दस सेंटीमीटर वृद्धि करने पर इसके क्षेत्रफल में, तो वर्ग का क्षेत्रफल बराबर भुजा का स्क्वायर, ठीक है। और मान लीजिए कि वर्ग की पहली भुजा प्रारंभिक भुजा सौ थी तो सौ का स्क्वायर करेंगे तो सौ गुने सौ, और बाद में दस परसेंट बढ़ा तो एक सौ दस गुने एक सौ दस। याद करिए ना, ऐसे ही पढ़ाते थे ना कि मान लीजिए वर्ग की, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर भुजा का स्क्वायर, और आपने भुजा को भी कितना मान लिया, कहेंगे सर भुजा को हमने मान लिया हंड्रेड परसेंट, कितना मान लिया सौ प्रतिशत। तो वर्ग का क्षेत्रफल बराबर भुजा का स्क्वायर यानी सौ गुने सौ, और उधर दस बढ़ गया तो एक सौ दस गुने दस, डबल जीरो से डबल जीरो, डबल जीरो से डबल जीरो, ये सौ नहीं काटना होता था, शायद हमने आपको बताया होगा। तो ये सौ हो गया और ये ग्यारह गुने ग्यारह एक सौ इक्कीस, सौ वाला एक सौ इक्कीस हो गया, तो कितने की वृद्धि हुई सर जी? वृद्धि हो गई इक्कीस प्रतिशत की, क्योंकि सौ से डायरेक्ट तुलना कर सकते हैं, सौ से डायरेक्ट कंपेरिजन कर सकते हैं। ट्वेंटी वन परसेंट का प्रॉफिट हुआ, इक्कीस प्रतिशत की वृद्धि हुई। कहेंगे समझ में आया? कहिए जी सर बिल्कुल आ गया। यस या नो में जवाब दो सब लोग। आया? अरे बिल्कुल आया होगा, कोई डाउट नहीं। नहीं चलो फिर अगर आ ही गया तो एक और सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर रखते हैं, ठीक है ना। सात नंबर से एकदम बिल्कुल सेम टू सेम दो तीन क्वेश्चन हम रखेंगे और बिल्कुल समझ में आएगा। एक वर्ग के प्रत्येक भुजा में 20 प्रतिशत कमी करने पर इसके क्षेत्रफल, देखिए वर्ग का क्षेत्रफल पर भुजा का स्क्वायर, पहले मान लीजिए सौ गुने सौ, क्योंकि भुजा का स्क्वायर करिए तो दो गो सौ होगा, बीस परसेंट कमी करेंगे तो सॉरी अस्सी गुने अस्सी, डबल जीरो से डबल जीरो कम कर दो, इधर हो गया सौ और इधर हो गया चौसठ, तो सौ वाला, ठीक है, सौ वाला चौसठ हो गया, तो कमी कितना होगा, सौ में चौसठ घटाइएगा सर छत्तीस परसेंट की कमी। ऐसा नहीं कि चौसठ ही लिख देना, ऑप्शन में भी नहीं, अगर रहे भी तो ऐसा नहीं कि बह जाना भावनाओं में और मार देना चौसठ, ठीक है। हाँ, अगर आपको मैथ बेसिक से पढ़ना है ना तो आप संजीवनी बैच ले लीजिए हमारे एप्लीकेशन पर, बहुत ट्रेंडिंग बैच है, हजारों हजार बच्चे उसके अंदर जुड़ रहे हैं धीरे धीरे। यहाँ बात समझ में आई? कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल आया, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सीख पा रहे। चलो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ आपके स्क्रीन के ऊपर कह रहा है एक वर्ग की प्रत्येक भुजा को तीस परसेंट कम करने से इसके क्षेत्रफल, मान लीजिए वर्ग का क्षेत्रफल बराबर भुजा का स्क्वायर, यानी पहले सौ गुने सौ था, अब तीस परसेंट कम कर देंगे तो सत्तर गुने सत्तर हो जाएगा, डबल जीरो से डबल जीरो, इधर सौ रहने दीजिए मत काटिएगा, इधर उनचास, सौ वाला उनचास हो गया तो कमी कितना का हुआ, सौ में उनचास घटाएंगे सर इक्यावन परसेंट की कमी हुई, जो डी नंबर ऑप्शन में विराजमान।
समझ में आया? कहेंगे जी सर बिल्कुल समझ में आया। अच्छा, ये जो सॉल्यूशन है वो आपको हम Telegram Channel पर अभी डाल देंगे थोड़ी देर में। Telegram Channel पर जाकर चेक करिए, ये सॉल्यूशन का पीपीटी आपको मिल जाएगा। Telegram Channel का Link वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, नहीं तो आप सर्च कर लीजिए टेलीग्राम पे जाके DREAM CLASSES, DREAM COMPETITIVE CLASSES, ठीक है, इतना सर्च करिएगा हमारी फोटो आ जाएगी। Join जरूर करिएगा टेलीग्राम, ठीक है, ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलते चले। तो आज के सेशन को यहाँ तक रखते हैं। उम्मीद है कि बहुत बेहतर लगा होगा आज का सेशन। इस पर मुझे बहुत ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट चाहिए ताकि नेक्स्ट सेशन इससे भी बेहतर कर सकें। ओके।